हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम लोग एक आर्टिकल लिखेंगे और वह आर्टिकल है importance of games at school. Okay, ये आपके पेपर में टेन मार्क्स का आता है और ये पिछले वर्ष यानी 2022 के बोर्ड पेपर में आया हुआ था, उसी को मैंने लिखा है। वैसे ये टॉपिक आपका बड़ा है, लेकिन मैंने कोशिश किया है कि इसकी जो वर्ड लिमिट है उसको हम कम करें और सभी इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स इसमें हम इंक्लूड कर सकें। ओके, तो आइए हम इसे लिखते हैं। जब आप आर्टिकल लिखें तो इसमें जो इम्पॉर्टेंट वर्ड्स हों, उन इम्पॉर्टेंट वर्ड्स का जो स्टार्टिंग लेटर हो उसको आप कैपिटल में, जैसे यहाँ देखिए मैंने इम्पोर्टेंस का आई लिखा है, गेम्स का जी और स्कूल का एस कैपिटल में लिखा है। आप इसी तरह लिखेंगे और जब आप इस तरह टाइटल लिखेंगे तो आपको हाफ मार्क यही मिल जाएंगे। इसके बाद बाई करके आप यहाँ अपना रोल नंबर लिखेंगे, क्योंकि बोर्ड परीक्षा में रोल नंबर नहीं लिखना होता है। यहाँ पर मैंने अपने चैनल का नाम लिखा है क्योंकि मैंने इसे अपने चैनल की तरफ से लिखा है। ओके, तो जब आप आर्टिकल लिखें तो सबसे पहले उसमें आप इंट्रोडक्शन लिखें, जिसमें आप उस टाइटल को डिफाइन करें, बताएं उसमें। तो आइए हम इसे स्टार्ट करते हैं। Students need to have a healthy life style, यानी स्टूडेंट्स को हेल्दी लाइफ स्टाइल की आवश्यकता होती है। This is why many schools in India are adding more sports and games into their curriculum. इसी कारण से इंडिया के बहुत से स्कूल अपने करिकुलम में स्पोर्ट्स और गेम को ऐड कर रहे हैं। It has been proved that playing sports can help keep kids away from being overweight, which can lead to other health problems. ये सिद्ध हो चुका है कि स्पोर्ट्स को प्ले करना किड्स को ओवरवेट से बचाता है, जो कि अन्य कई हेल्थ प्रॉब्लम्स को उत्पन्न करती है। They also provide an opportunity to build team work skills, increase self confidence and teach social skills. They now here stands for sports and games. They शब्द जो आया है ये स्पोर्ट्स और गेम्स के लिए आया हुआ है। तो जो स्पोर्ट्स एंड गेम्स हैं ये अपॉर्चुनिटी उपलब्ध कराते हैं कि हम टीम वर्क की स्किल्स को डेवलप कर सकें, इंक्रीज सेल्फ कॉन्फिडेंस, अपने अंदर आत्मविश्वास को बढ़ा सकें, एंड टीच सोशल स्किल्स, और जो सामाजिक कुशलता है या समरसता है उसको हम टीच कर सकें। There is a lot of importance of regular physical activity in a person's life. Okay, यानी किसी भी व्यक्ति के जीवन में रेगुलर फिजिकल एक्टिविटी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। That helps them stay healthy and improve their emotional fitness. जो हेल्प करती है उनको स्वस्थ बने रहने और उनकी जो emotional as well as physical fitness को इम्प्रूव करती है। नेक्स्ट आगे देखें, that is why having sports and games in the school curriculum is considered a good thought. और इसी वजह से स्पोर्ट्स और गेम को स्कूल के करिकुलम में रखा गया है और इसे एक अच्छा थॉट भी माना गया है। Including such activities right from childhood with education is a good idea as it helps them make it a part of their routine. Including such activities right from childhood, यानी बचपन से ही ऐसी एक्टिविटीज को शामिल करना एजुकेशन के साथ एक अच्छा विचार है। क्यों? क्योंकि यह उनको उनके रूटीन का एक भाग बनाता है। यानी जो स्पोर्ट्स एंड गेम्स हैं उनके एजुकेशन के साथ साथ उनके जीवन का एक रूटीन बन जाते हैं। रूटीन कहते हैं दैनिक चर्या या दिनचर्या, you can say. अब जो मेरा मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिस पर मुझे अपनी आर्टिकल को लिखना है वह है importance of sports and games in school. इतना तो आपका इंट्रोडक्शन ना है इसके पहले। अब हम यहाँ पर लिखेंगे कि स्पोर्ट्स और गेम्स का स्कूल में क्या इंपॉर्टेंस है। तो आइए देखते हैं। Education and sports are very much correlated to each other. Education और स्पोर्ट्स बहुत अधिक एक दूसरे से कोरिलेटेड हैं। Adding sports and games to a child's curriculum will shape their personality. Sports और गेम्स को बच्चे के करिकुलम के साथ ऐड करना ये उसके पर्सनालिटी को शेप प्रदान करेगा। Here are some of the reasons to show why sports and games are important. यह हम कुछ रीजंस दे रहे हैं जो ये बताएँगे कि गेम्स एंड स्पोर्ट्स क्यों इंपॉर्टेंट है, उनका महत्व क्यों है। ओके, तो यहाँ पर मैंने एक एक पॉइंट करके यहाँ पर मैंने एरो बनाया है जो कि एक एक पॉइंट के रूप में है, जो ये शो करेंगे कि स्पोर्ट्स एंड गेम्स का स्कूल के करिकुलम में क्या इंपॉर्टेंस है या क्यों जरूरी है। Sports and games develop confidence in children. जो स्पोर्ट्स एंड गेम्स हैं ये बच्चों के अंदर कॉन्फिडेंस मीन्स आत्मविश्वास को विकसित करते हैं।
It develops, now it here stands for games. It develops team work skills like friendship, cooperation, discipline and leadership. जो आपका गेम है यह बच्चों के अंदर कुछ स्किल्स को डेवलप करता है, जैसे कि वो फ्रेंडशिप के हैं, कोऑपरेशन के हैं, डिसिप्लिन के हैं और लीडरशिप के हैं, नेतृत्व के हैं। जैसे गेम में कोई कैप्टन हुआ तो कैसे नेतृत्व किया जाए, इन सभी गुणों को वह उसमें सीखता है। They generate a competitive attitude in them, और ये दे बच्चों के अंदर कॉम्पिटिटिव एटीट्यूड को भी जनरेट करते हैं, जनरेट मीन्स उत्पन्न करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है sports and games build our students physical health which generates mental health. Sports और गेम्स क्या करते हैं, हमारे स्टूडेंट्स के फिजिकल हेल्थ को बिल्ड करते हैं, निर्मित करते हैं, और वही हमारा फिजिकल हेल्थ क्या करता है, मेंटल हेल्थ को जनरेट करता है। एक स्टेटमेंट है किसी के द्वारा कहा गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, आप इसे समझ सकते हैं कि स्पोर्ट्स एंड गेम्स का हमारे एजुकेशन के करिकुलम के साथ क्यों जोड़ा गया है। Sound mind in sound body, कहावत है, स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निवास होता है। Okay, while at play they raise their self confidence level high and feel no worries or sadness. जब बच्चे खेलते हैं तो उस समय उनका जो सेल्फ कॉन्फिडेंस का लेवल है बहुत हाई रहता है और उनको उस समय किसी प्रकार की वरी व सैडनेस नहीं होती है, उसको भूले हुए थे। Cheering of assembly encourages them to do their best. और जो असेंबली होती है खुशी से जब ताली बजाती है, खुश होती है, तो इससे उनको और प्रोत्साहन मिलता है। नेक्स्ट पॉइंट है sports and games help in weight loss as the players are more active and burn calories. Sports और गेम क्या करते हैं, ओवरवेट को कम करने में हेल्प करते हैं। क्यों? क्योंकि जब प्लेयर्स खेलते हैं एक्टिव होकर के तो उनकी जो कैलोरी है वो बर्न होती है, एक्सेस फैटनेस की जो होती है वह कम हो जाती है। When they are in the field, okay, thus games are the best exercise for students. और इस प्रकार आप कह सकते हैं एक पॉइंट के रूप में कि गेम्स स्टूडेंट्स के लिए सबसे अच्छे एक्सरसाइज हैं। आइए लास्ट पॉइंट जो कि इंपॉर्टेंस ऑफ गेम्स का है वह है sports and games open up opens up career opportunities in the future for students. Sports and games क्या करते हैं, भविष्य में स्टूडेंट्स के लिए करियर अपॉर्चुनिटीज का दरवाजा खोल देते हैं। A child who is super interested and excels in physical activities will have a big future. कोई भी ऐसा चाइल्ड जिसका काफी इंटरेस्ट है और वह फिजिकल एक्टिविटीज में सबसे बढ़कर है तो निश्चित रूप से उसके पास एक बड़ा भविष्य है। ओके, ये सभी रहे आपका इम्पोर्टेंस के पॉइंट। इन सभी को आप लिख देंगे। इसके बाद में आप कंक्लूड करेंगे। ओके, तो कंक्लूजन में आप क्या लिखेंगे, आइए हम मैं आपको ये बताता हूँ। आप इसी तरह का लिखेंगे तो निश्चित रूप से आपको टेन के टेन मार्क्स आपके बोर्ड एग्जाम में मिलेंगे। तो जो लास्ट पॉइंट होगा उसमें आप उसे आप कंक्लूजन कहेंगे। तो कंक्लूजन यानी निष्कर्ष या उपसंहार इन हिंदी भी से, apart from the mentioned advantages, यानी ऊपर मेंशन की गई एडवांटेजेस यानी लाभ या फायदे से अलग, there are plenty of other reasons to back its importance. And plenty of other reasons, plenty माने बहुत से अन्य कारण हैं जिससे कि इसकी इंपॉर्टेंस को हम सपोर्ट करते हैं। बैक का मतलब यहाँ होता है सपोर्ट करना। स्पोर्ट्स प्रमोट क्रिएटिविटी, स्पोर्ट्स क्या करते हैं, क्रिएटिविटी को प्रमोट करते हैं। Offer students a chance to learn new skills, students को चांस उपलब्ध कराते हैं कि वो न्यू स्किल्स को लर्न करें। Provide opportunities for team building experience, team building experience के लिए अपॉर्चुनिटी उपलब्ध कराते हैं। And teach valuable lessons about the world, और संसार के विषय में भी वैल्यूएबल लेसन्स को वो टीच करते हैं। ओके, यदि आप मेरे इस चैनल पर नए हों तो उसे आप सब्सक्राइब अवश्य कर लें। ओके।